दोस्तों नमस्कार, मैं जगन्नाथ गौतम, Desh Rojana यूट्यूब मंच पर आपका स्वागत है। दोस्तों, हरियाणा विधानसभा के चुनाव अंतिम पड़ाव पर पहुंच गए हैं, लेकिन मैं जो आज बात करने वाला हूं आप लोगों से, वो फरीदाबाद संसदीय सीट की 9 सीटों पर फिलहाल क्या स्थिति है और कौन जीत रहा है, कौन हार रहा है, यानी 9 सीटों में से भाजपा को कितनी मिल रही हैं, कांग्रेस को कितनी मिल रही है, इस पर मैं चर्चा करने जा रहा हूं। लेकिन इसमें जो खास बात है वो ये है कि मैंने भाजपा के ही खास पदाधिकारियों से बातचीत की, लेकिन वो बातचीत ऑफ the record है। कैमरे के सामने वो ये बात कहने के लिए तैयार नहीं है, लेकिन ऑफ the record जो भाजपा के ही नेताओं ने मुझे बताया, फरीदाबाद संसदीय सीट की 9 विधानसभा सीटों का क्या परिणाम भाजपा नेताओं को दिखाई दे रहा है, तो जो उन्होंने बताया उसका लब्बो लुबाब ये है कि इस बार वो मान के चल रहे हैं, भाजपा नेता ही मान के चल रहे हैं कि फरीदाबाद की इन 9 सीटों पर भाजपा की हालत बहुत अच्छी नहीं है, या दूसरे शब्दों में आप कह सकते हैं कि भाजपा की हालत पतली है। और जब भाजपा के ही नेता इन 9 सीटों में से 3 या 4 जीतने का दावा कर रहे हैं, तो एक्चुअल में तो स्थिति और भी गंभीर हो सकती है। जब भाजपा के पदाधिकारी ही 9 में से 3 या 4 की बात कर रहे हैं, तो ये संख्या और भी घट सकती है। और इसी तर्ज पर आप पूरे हरियाणा के चुनाव परिणामों को भी अंदाज़ा लगा सकते हैं। ये मैं बात क्यों कह रहा हूँ जोर देकर कि इसलिए कि फरीदाबाद और गुड़गांव, फरीदाबाद और गुड़गांव भाजपा के गढ़ बताए जाते हैं और जो पिछले 2014 से जो अब तक के रिजल्ट बताते हैं उनसे यही साबित होता है कि फरीदाबाद और गुड़गांव जो शहरी क्षेत्र है ये वास्तव में भाजपा के गढ़ हैं और चुनाव परिणाम हमेशा 2014 से अब तक भाजपा के हक में रहे हैं। तो उस लिहाज से इन भाजपा नेताओं की कबूलनामा चिंताजनक कहा जा सकता है। तो जहां मैं 9 सीटों की बात कर रहा हूं, उनमें से मैं कुछ 2-3 सीटों की जो फरीदाबाद ज़िले की हैं उन पर भी आना चाहूँगा। उनमें ये खास बात क्या है कि कुछ जो फैसला अभी कांग्रेस हाईकमान ने किया है, तिगांव से जो पूर्व विधायक रहे हैं कांग्रेस के, और इस बार ललित नागर को टिकट नहीं दिया गया तो वो विद्रोही हो गए और ललित नागर ने कांग्रेस के अधिकृत उम्मीदवार रोहित नागर के खिलाफ खंभ ठोक दी और चुनाव लड़ने का फैसला किया और वो बड़ी मजबूती से चुनाव लड़ रहे थे। और माना यह जा रहा था कि वैसे तो उनको हुड्डा जी के खेमे का बताया जाता है कि यदि वो जीत गए तो कांग्रेस के साथ उनका जाना तय है। इसी तरीके से शारदा राठौर भी दो बार कांग्रेस की टिकट पर चुनाव जीत चुकी हैं, विधायक रही हैं। उनके बारे में भी यही कहा जा रहा था कि उनको कांग्रेस हाईकमान ने टिकट नहीं दिया और एक अनजान से चेहरे पराग शर्मा जो वकील बताई जाती हैं उनको टिकट दे दिया। तो शारदा राठौर ने भी कांग्रेस की अधिकृत उम्मीदवार पराग शर्मा के खिलाफ खंभ ठोक दी और वो मजबूती से चुनाव लड़ रही हैं। और कई दिन पहले तक ये माना जा रहा था कि तिगांव सीट पर ललित नागर भाजपा के राजेश नागर, जो दो बार से लगातार चुनाव जीते हैं, विधायक बने हैं, तीसरी बार भी वो जीत जाएंगे।
ऐसा भाजपा मान रही थी। लेकिन अब वो कह रही है, भाजपा के ने, ये नेता कह रहे हैं कि जिस तरीके से इन दोनों नेताओं को, ललित नागर को और बल्लभगढ़ से शारदा राठौर को कांग्रेस ने निष्कासित किया है, तो इनके जो जीतने की संभावनाएं थीं वो कम हो गई हैं। हालांकि दोनों को मतलब जनता का समर्थन है और जिस तरीके से जो बताया जा रहा है या जनता के बीच में है, तो उनको सहानुभूति मिल रही है जनता की। शारदा राठौर को बल्लभगढ़ से, ललित नागर को तिगांव से। लेकिन अब ये माना जा रहा है कि इन दोनों के निष्कासन के बाद छः छः साल के लिए जो कांग्रेस के अधिकृत उम्मीदवार हैं उनकी दावेदारी, दावेदारी क्या, वो तो अधिकृत उम्मीदवार हैं ही, उनकी ज़्यादा संभावनाएं बन गई हैं कि उनको अब ज़्यादा वोट मिलेंगे, जीतेंगे या नहीं ये तो भविष्य के गर्भ में छिपा है, चाहे पराग शर्मा है चाहे ललित नागर हैं। लेकिन विद्रोही उम्मीदवारों के खड़े होने के कारण ये मुकाबला तिकोना तो हो ही गया था, लेकिन शारदा राठौर और ललित नागर के जीतने की भी संभावनाएं बताई जा रही थीं। लेकिन अब ये नेता, जो भाजपा के नेता, मेरी कल ही उनसे बातचीत हुई, तो अब वो दावा कर रहे हैं कि कांग्रेसियों की आपसी लड़ाई के चलते, यानी रोहित नागर और ललित नागर दोनों में कांग्रेस की वोटें बढ़ जाएंगी, तो राजेश नागर को एज मिल जाएगा। यानी तिगांव सीट पे भाजपा उम्मीदवार राजेश नागर की जीतने की संभावना बढ़ गई है। यानी भाजपा को अब लग रहा है कि इस सीट पे राजेश नागर का जीतना लगभग तय है। उसी तरीके से भाजपा के नेता घबराए हुए थे कि जो सहानुभूति शारदा राठौर के हक में चल रही है और उन्हें जितना भारी जन समर्थन मिल रहा है, लेकिन जिस तरीके से कांग्रेस ने उनको भी छः साल के लिए निष्कासित कर दिया है, तो उससे कुछ पलड़ा पराग शर्मा का भारी हो सकता है। और जो पहले पराग शर्मा का नाम कहीं नहीं चल रहा है, मीडिया में भी नहीं है, लोग भी नहीं जानते हैं, रोहित नागर के साथ भी ऐसा ही है कि उनको भी बहुत ज़्यादा लोग नहीं जानते हैं। हालांकि रोहित नागर का जो पोर्टफोलियो है वो बहुत अच्छा है, वो पढ़ा लिखा नौजवान युवक है, मैंने उसका भाषण भी देखा था, बहुत अच्छा वो बोलता है, लेकिन उसके बावजूद तिगांव क्षेत्र के लोग उसे बहुत ज़्यादा जानते नहीं हैं। उसी तरीके से बल्लभगढ़ के क्षेत्र के लोग पराग शर्मा को बहुत ज़्यादा जानते नहीं हैं, लेकिन भाजपा नेता गदगद है कि कांग्रेस के अधिकृत और विद्रोही उम्मीदवारों के चलते कांग्रेस का वोट बैंक बटेगा, उनका वोट बटना तय है। और इन दो सीटों पर बल्लभगढ़ से मूलचंद शर्मा जो मंत्री हैं हरियाणा सरकार में, वो सीट निकाल जाएंगे और तिगांव से राजेश नागर सीट निकाल सकते हैं। और इसके लिए जिम्मेदार कांग्रेस हाईकमान है कि वो अपने अधिकृत उम्मीदवारों के खिलाफ विद्रोही उम्मीदवारों को बिठा नहीं सके। बहरहाल कांग्रेस के फैसला विद्रोही उम्मीदवार होना भाजपा के नेता अपने लिए सुखद मान रहे हैं और स्थितियां ऐसी हो भी सकती हैं कि इन दोनों इन दोनों इनकी लड़ाई में कब भाजपा के उम्मीदवार शायद विजय श्री प्राप्त कर लें। अब हम एक तीसरी सीट पर आते हैं, वो है बड़कल सीट। तो यदि बड़कल सीट के बारे में हम कहें तो भाजपा के नेता जिनसे मेरी बातचीत हुई है, वरिष्ठ नेता, उनका मानना है कि विजय प्रताप तो इस सीट पर साफ जीतते नजर आ रहे हैं और भाजपा के उम्मीदवार धनेश अदलखा कमजोर दिखाई दे रहे हैं। तो दोस्तों, हालांकि कृष्णपाल गुर्जर फरीदाबाद संसदीय क्षेत्र की नौ की नौ सीटों पर अपने आप खुद भी बहुत ताकत लगा रहे हैं, हर क्षेत्र में जा रहे हैं। आज वो सेक्टर इक्कीस ए में भी उन्होंने जनसभा की, वहाँ पर धनेश अदलखा भी थे, बाहर से कार्यकर्ता भी थे और कृष्णपाल गुर्जर ने दावा किया है कि बड़कल सीट पर भी तीसरी बार भाजपा का उम्मीदवार यानी धनेश अदलखा ही जीतेगा। हालांकि उनके पीठ वहाँ धनेश अदलखा के साथ कुछ एफ दो एफ आई आरों की बड़ा बड़ी चर्चा है कि उनके खिलाफ एफ I R हैं और गंभीर मामलों में हैं, लेकिन उस पर वो सफाई भी दे चुके हैं कि उन पर कुछ भी ना कार्रवाई हुई है ना उनकी गिरफ्तारी हुई है। तो ये बेकार की बातें हैं और विरोधी लोग ये अफवाहें फैला रहे हैं कि मेरे खिलाफ आपराधिक मामले दर्ज हैं। लेकिन बावजूद इसके विजय प्रताप का पल्ला भारी बताया जा रहा है, लेकिन दोस्तों, जो मैंने सीटें बताई हैं, इनका अंतिम फैसला तो देखो आठ अक्टूबर को ही होगा, लेकिन जो संभावनाएं मैं बता रहा हूं वो सच्चाई के आसपास ही लगती हैं। तो दोस्तों, मेरी बातों में कितना दम है या भाजपा नेताओं ने ऑफ द रिकॉर्ड जो मुझे बातचीत में बताया उनकी बातों में कितनी सच्चाई लगती है, आप मुझे कमेंट्स करके बता सकते हैं, जिससे कि हम अपने दर्शकों की जो आवाज़ है, उनका जो मत है, उनको जानकर अपने आगे की जो स्टोरी तैयार करें, वीडियो तैयार करें, तो अपने दर्शकों के राय का भी हम मान रख सकें। तो दोस्तों, देखते रहिए Desh Rojana. मिलते हैं कल फिर नए एपिसोड में नए मुद्दे के साथ।
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।